Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आलू, बैंगन, पालक, शिमला मिर्च, टमाटर सब मिलाकर एक बहुत ही ज़बरदस्त सी सब्ज़ी, जो हेल्दी होने के साथ साथ बहुत ही टेस्टी भी होगा और साथ ही बहुत इजी भी होगा। इसमें बहुत ऐसी सब्जियाँ हैं जिसे मैंने बिल्कुल भी चॉप नहीं किया है, आप आगे देखेंगे एक दो सब्ज़ी को छोड़ करके। तो मेहनत बहुत कम लगने वाला है, इसके लिए चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो कम मेहनत लगे इसके लिए प्रेशर कुकर ज़रूर ले लें। फिर इसमें मैंने डाला है सरसों का तेल ज़्यादा स्वाद के लिए। साबुत धनिया ज़रूर डालें, बहुत अच्छा स्वाद आता है। या तो जीरा डालें या पाँच फोरन डालें आप इसमें। मैंने इसमें डाला है पाँच फोरन, आधा से एक चम्मच। एक डेढ़ इंच अदरक को ग्रेट करके इस तरह से डाल दिया है। आप चाहें तो लहसुन भी डाल सकते हैं इस जगह पर, प्याज भी डाल सकते हैं। ये बिना प्याज और लहसुन वाली सब्जी है। अब यहाँ पे देख सकते हैं ये पालक है 800 ग्राम और इसे धो लिया है और धोने के बाद मैंने इसे चॉप नहीं किया है। तो यहाँ पर एक मेहनत आपकी बचती है, पालक चॉप करते हैं आप तो आपको काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है इसके पीछे। धो दिया है अच्छे से, बस बिना चॉप किए इसमें डाल दें। अब यहाँ पे देख सकते हैं आलू है, दो टमाटर है मीडियम साइज़ के, हरी मिर्च है, शिमला मिर्च है। तो यहाँ शिमला मिर्च जो है ये तो मैंने चॉप कर लिया था क्योंकि इस कुछ सब्जी के अंदर कीड़ा लगा होता है, ये देखना ज़रूरी होता है। आप देख सकते हैं मैंने हरी मिर्च डाल दिया, मैंने इसमें शिमला मिर्च डाल दिया, टमाटर साबुत डाल दिया है, आलू मैंने बिल्कुल नहीं चॉप किया है और छोटे साइज़ के आलू हैं ये। बैगन को मैंने चॉप किया है क्योंकि बैगन के अंदर भी कीड़े होते हैं, इसलिए इसे अगर आप आ, काट के डालें तो अच्छा है। और बैगन काफ़ी बड़ा था इसलिए इसे काटना भी ज़रूरी था, काट करके डालें तो अच्छा है बैगन को। और अपनी पसंद की और भी एक दो सब्ज़ी आप इसमें ऐड कर सकते हैं। तो आपको ये बहुत इजी लगेगा। आप देख सकते हैं कितनी सब्जियों को मैंने चॉप किया और क्यों किया, रीज़न बता दिया। इसमें नमक डाल दिया और ढक्कन से ढक दिया इसे बिना सीटी के पाँच सात मिनट तक बिना चलाए। अब पाँच सात मिनट के बाद ढक्कन हटाया और एक बार इसे चला दिया। इसमें काफ़ी पानी रिलीज़ होता है पालक की वजह से और इसलिए कोई दिक्कत की बात नहीं है, ये जलने वाला बिल्कुल नहीं है। फ्लेम को मीडियम रखना है। और अब इसमें जो है मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच हल्दी, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर, दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च यानी कि देगी मिर्च का पाउडर, तीखा नहीं होता है, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा से पौना चम्मच मैंने इसमें डाला है गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच मैंगो पाउडर। सबको अच्छे से मिक्स करने वाली हूँ। अभी ही इसी टाइम में मैंने इसमें खूब सारा धनिया का पत्ता भी डाल दिया है। और अब मैं इसे चला करके बहुत अच्छे से, क्योंकि फ्राई इसे नहीं कह सकती मैं क्योंकि काफ़ी पानी है, बस इसे मिक्स करना है मसालों के साथ। और पानी सूखने में तो काफ़ी टाइम लगता है इसमें, तो इसलिए ढक पकना बहुत जल्दी हो जाता है इसका प्रेशर कुकर में डालने की वजह से। मिक्स करने के बाद मैंने बंद कर दिया और तीन सीटी आने तक इसे लगाए रखा। अपने आप जब ठंडा हो गया तब इसे मैंने खोला। अब आप देख सकते हैं अभी भी इसमें काफ़ी पानी है। सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ अंदर, ये बिल्कुल पक चुका है। और इसे थोड़ा सा और अभी फ्लेम ऑन करके मतलब इसका पानी जो है वो ड्राई करेंगे। और इसके लिए मैंने फ्लेम को ऑन कर दिया है। बस तीन चार मिनट के लिए हाई फ्लेम को कर दें और अब यहाँ ले लें मैशर। मैंने मैशर लिया है, बस इसे मैश कर दें। जो आपको साबुत आलू है वो बिल्कुल टूट जाएंगे और यानी कि आपको फोड़ देना है। साथ ही पालक जो है वो बिल्कुल मैश हो जाएगा। टमाटर जो है भाप बन के जो पकता है अंदर, जब ये फूटता है और इसके अंदर जो उसका टेस्ट आता है वो लाजवाब होता है। अब बस आप बना डालना इसे और खा करके बताना कैसा लगता है और इजी है कि नहीं ये भी ज़रूर बताना। हेल्दी है ये तो आपको पता ही है, टेस्टी कितना है ये आपको खाने के बाद पता चलेगा। बस रेसिपी आपको ट्राई करना है, अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट करना है। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।